क्वेश्चन नंबर 36 यहाँ पे बैलेंस शीट दिया हुआ है पूजा लिमिटेड का 2014 ओपनिंग ईयर और 2015 क्लोजिंग ईयर है। शेयर कैपिटल 4,80,000 से 5 लाख, जनरल रिजर्व 1,10,000 से 60,000 हो गया है और प्रॉफिट 20,450 से 33,450 हो गया है। ट्रेड रिसीवेबल 1,40,600 से 2,35,350 हुआ है और प्रोविजन फॉर टैक्सेशन हमारा 78,800 से 47,000 हो गया है। फिक्स्ड एसेट हमारा 6,20,000 से बढ़ करके 6,80,000 हो गया है और उस पर जो डेप्रिसिएशन था वो 1,21,000 से 1,60,000। इन्वेस्टमेंट हमारा 1 लाख से 50,000 हो गया है, यानी कि ये घट गया है। और इन्वेंट्री हमारा 55,600 से 90,500। ट्रेड रिसीवेबल 1,18,300 से 1,67,800। कैश हमारा 49,800 से 47,500 हो गया है। साथ में जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस हमारा था वो पहले था 7,200 का, जो कि घट के ज़ीरो हो गया है। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बताया है कि हमारा नेट प्रॉफिट साल भर का है 38,000। इसमें हमने पहले ही डेप्रिसिएशन 50,000 का माइनस कर लिया है, रिटर्न ऑफ कर लिया है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस 7,200 का और टैक्स हमने पे कर लिया 32,000 का। ये सब माइनस करने के बाद हमारा नेट प्रॉफिट आ रहा है 38,000। इसके अलावा कंपनी ने एक ओल्ड मशीन बेचा है जिसका पहले वैल्यू था 12,000 और उसे हमने बेच दिया 3,000 में। उस मशीन के ऊपर डेप्रिसिएशन था 11,000 का, यानी कि 12,000 का मशीन था और 11,000 का डेप्रिसिएशन, यानी कि उस पर 1,000 ही हमारा मशीन का वैल्यू था और उसको हमने बेचा है 3,000 में, तो हमको यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है 2,000 का। कंपनी का जो एक इन्वेस्टमेंट का एक पार्ट वर्थलेस हो गया है तो हमने उसको रिटर्न ऑफ कर दिया है। वो इन्वेस्टमेंट 50,000 रुपये का था। फिर कंपनी ने इंटीरियम डिविडेंड पे किया है 10,000 का। हमको कंपनी का Fund flow statement बनाना है और यहाँ पे बता दिया गया है कि प्रपोज डिविडेंड 2014 में था 15,000 का और 2015 में था 28,800 का, तो इसका कैलकुलेशन होगा। Statement of change in working capital में चार कॉलम होता है, opening, closing, increase in working capital और डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल का। इन्वेंट्री 55,600 से 19,500 हुआ है, यानी कि ये 34,900 से इंक्रीज हो रहा है, तो इंक्रीज वाले कॉलम में लिखेंगे। ट्रेड रिसीवेबल 1,18,300 से 1,67,800 हुआ है, यानी कि ये भी इंक्रीज हो रहा है 49,500 से, तो इंक्रीज वाले कॉलम में लिखेंगे। कैश हमारा 49,800 से 47,500 हुआ है, यानी कि ये डिक्रीज हो रहा है 2,300 से, तो इसको डिक्रीज वाले कॉलम में लिखेंगे। ओपनिंग का टोटल करेंगे तो आ जाएगा 2,23,700, क्लोजिंग का टोटल करेंगे तो आ जाएगा 3,05,800। ये हमारा टोटल करंट एसेट होगा। करंट लाइबिलिटी ट्रेड रिसीवेबल हमारा 1,40,650 से 2,35,350 हुआ है, यानी कि ये हमारा इंक्रीज हो रहा है। तो लाइबिलिटी जब इंक्रीज होता है तो वो हमारे लिए लॉस होता है, इसलिए हम इसको डिक्रीज साइड पर लिखेंगे 94,700। अब अपन वर्किंग कैपिटल निकालेंगे तो करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी माइनस करेंगे तो आ जाएगा 83,050 और इधर के करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी माइनस करेंगे तो आ जाएगा 70,450। क्योंकि ये डिक्रीज हो रहा है क्लोजिंग ईयर में, तो जब अपन 83,050 में से 70,450 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 12,600, ये हमारा डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल होगा। वैसे ही हम इंक्रीज वाले का कॉलम का टोटल करेंगे तो आ जाएगा 84,400 और डिक्रीज का टोटल करेंगे तो आ जाएगा 97,000। इसमें से जब अपन 84,400 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 12,600, क्योंकि ये दोनों बैलेंस हमारा सेम है, इसका मतलब हमारा डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल सही है। Provision for tax account, tax का ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ था 78,800 और क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ था 47,000। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बताया है कि हमने टैक्स पे किया है 32,000 का, दोनों को टोटल करेंगे तो आ जाएगा 1,10,800। इसमें से 47,000 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 63,800। ये हमारा करंट ईयर का प्रोविजन फॉर टैक्स होगा। अब मशीनरी अकाउंट बनाएंगे तो मशीनरी का ओपनिंग बैलेंस यानी कि जो टोटल हमारा फिक्स एसेट दिया था उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद ये है, तो इसको लिखेंगे और क्लोजिंग ईयर का था 5,20,000। अब हमने मशीन बेचा है 3,000 में और डेप्रिसिएशन, क्योंकि हमारा जो डेप्रिसिएशन दिया हुआ है उसका हम बैलेंस निकालेंगे तो वो आएगा 39,000 का, और जो मशीन हमने बेचा उस पर डेप्रिसिएशन था 11,000 का, दोनों को प्लस करेंगे तो आ जाएगा टोटल 50,000। अब अपन को मशीन बेचने से, क्योंकि 12,000 का मशीन था उसमें 11,000 डेप्रिसिएशन था और उसको हमने 3,000 में बेचा तो हमको प्रॉफिट हुआ 2,000 का, तो उसको अपन इधर लिखेंगे। अब जब अपन इसका टोटल करेंगे तो आ जाएगा 5,73,000। इसमें से जब अपन माइनस करेंगे 4,99,000 और 2,000 तो हमारा बैलेंस आ जाएगा 72,000। ये हमारा कैश होगा, यानी कि हमने मशीनरी परचेस किया है 72,000 का। Adjusted PL account current year का प्रॉफिट था 13,000, डेप्रिसिएशन था 50,000 का, प्रोविजन फॉर टैक्स हमने टैक्स पे किया था 32,000 का, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस रिटर्न ऑफ हो रहा था 7,200 का, डिविडेंड हमने पे किया था 15,000 का और इंट्रीम इंटीरियम डिविडेंड हमारा था 10,000 का। टोटल करेंगे तो आ जाएगा 1,27,200। अब इसमें से हमने जो आ, मशीन बेचा उससे हमको प्रॉफिट हुआ था 2,000 का, उसको माइनस कर देंगे तो हमारा फंड फ्रॉम ऑपरेशन आ जाएगा 1,25,200। Fund flow statement, fund from operation हमारा 1,25,200 था, शेयर हमने इशू किया 20,000 का, मशीनरी हमने बेचा 3,000 में और डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल हमारा था 12,600 का। टोटल करेंगे तो आ जाएगा 1,60,800। इसमें से हमने फिक्स एसेट परचेस किया है 72,000 का, डिविडेंड हमने पे किया था 25,000 का और हमारा प्रोविज़न फॉर टैक्स था 63,800 का। टोटल करेंगे तो इधर भी आ जाएगा 1,60,800, क्योंकि ये दोनों बैलेंस हमारा सेम है, इसका मतलब हमारा Fund Flow Statement सही है।